Hello and welcome back to my channel. और आज है होली तो आप सभी को मेरी तरफ से हैप्पी होली। और आज मैं कुछ स्पेशल खाना तो नहीं बना रही हूँ, बट मैं जो बनाई हूँ वो आपके साथ आज ज़रूर से ज़रूर शेयर करूँगी कि मैंने आज लंच के अंदर क्या बनाया है। तो लंच के अंदर तो मैंने बहुत सारी चीज़ें नहीं बनाई हैं, बट जो भी बनाया है वो मैं आपके साथ शेयर करूँगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। तो सबसे पहले मैं बनाऊंगी aalookisabji। तो aalookisabji के लिए मैंने आलू को बॉईल कर दिया है, हाफ हाफ कट करके, नमक डालकर। इसके ठंडा होने के बाद मैं इसकी स्किन निकालूंगी। aalookisabji के लिए एक मैं मसाला पीसने वाली हूँ। मैं सूखे मसाले नहीं लूँगी इसके अंदर। तो इस तरीके का जो खलबत्ता आता है या आपके पास कोई भी खलबत्ता हो, उसके अंदर वो मसाला पीसना है। मिक्सी में ये मसाला पीसोगे तो इतना टेस्ट नहीं आएगा, तो इसी के अंदर ये मसाला पीसना है। मसाला पीसने के लिए मैं सिर्फ लूँगी यहाँ पे आ, हरी मिर्च, चार हरी मिर्च लूँगी मैं, और एक इंच अदरक का टुकड़ा, और बहुत सारी धनिया पत्ती आपको लेनी है यहाँ पर, क्योंकि धनिया पत्ती का ही कलर आलू के अंदर आएगा। तो चलो फिर अच्छे से कूट कूट के उसे बारीक पेस्ट जैसा बनाना है। थोड़ी मेहनत लगेगी, बट जो इसका टेस्ट आएगा वो बहुत ही अच्छा लगेगा। ये पुरानी मेथड है, पुराने ज़माने में हमारी दादी नानी इसमें ही मसाला कूटती थी, तो जो टेस्ट आता था उन टाइम सब्जियों में बहुत ही टेस्टी होता था। आप देख सकते हो कि मेरा जो मसाला है वो अच्छे से कूट के पीस के अच्छे से हो गया है, और उसकी जो स्मेल आ रही थी वो बहुत ही अच्छी आ रही थी। तो मेरी नानी तो यूजुअली यही यूज़ करती थी मसाला कूटने के लिए, और उनकी सब्जियों का टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आता था। तो हमारा मसाला यहाँ पे रेडी है। तो चलो फिर तड़के की तैयारी करते हैं। तड़के में भी हमें लेना है तेल। तेल मैंने यहाँ पे लिया है, दो चम्मच लिया हुआ है। और तेल जैसे ही गर्म होगा वैसे मैं उसके अंदर डालूंगी ज़ीरा। और ज़ीरे को भी हमें गोल्डन ब्राउन ही करना है, बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करना है, हल्का हल्का ब्राउन हो जाएगा तो हमें उतना ही करना है। तो ज़ीरा यहाँ पे हो गया है हमारा गोल्डन ब्राउन। और उसके बाद मैं डालूँगी इसके अंदर हींग। और हींग डाल के भी थोड़ी सी हमें उसे तेल में अच्छे से होने देना है। उसके बाद ही हमें डालना है आलू। तो यहाँ पर मैं डालूँगी आलू, और आलू को भी अच्छे से तेल में होने देना है। हाँ, बॉईल तो है हमारा आलू, बट उसे थोड़ी सी थोड़ी देर तेल में हमें अच्छा फ्राई कर लेना है। तो आलू जो है वो रेडी है तेल के अंदर फ्राई होके। तो अब मैं डालूँगी ये पिसा हुआ जो हमारा मसाला था वो, और थोड़ी सी हल्दी, क्योंकि जो कलर आएगा वो धनिया का आएगा, हरा हरा ग्रीन ग्रीन जैसा, तो बहुत ही अच्छा लगेगा।
मसाला डालने के बाद उसे अच्छे से हमें हिला देना है। और आप देख सकते हो कि सब्ज़ी में किस तरीके का ग्रीन इस कलर आया हुआ है तो ये बहुत ही अच्छा लगता है। तो रेडी है हमारी सब्ज़ी। सब्ज़ी होने के बाद मैं यहाँ पे दाल बना रही हूँ और दाल मैंने सिजोली है, ये मसूर की दाल है। मसूर की दाल को मैंने तीन सीटी लगा ली है और अच्छे से बॉईल हो चुकी है। और अब अब मैं करूँगी इसके अंदर मसाला। मसाले के अंदर मैं लूँगी सिर्फ हल्दी और नमक, धनिया पाउडर नहीं लूँगी इसके अंदर मैं। और बस और फिर मैं इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर लूँगी। ये दाल जो मैं बना रही हूँ उसे मैं दाल घोटनी से नहीं घोटूँगी क्योंकि ऑलरेडी वो अच्छे से गाढ़ी गाढ़ी है। तो चलो फिर तड़के की तैयारी करते हैं। तो तड़के में मैंने लिया हुआ है यहाँ पे तेल। तेल गर्म हो चुका है तो मैंने उसके अंदर राई ज़ीरा डाल दिया है। राई ज़ीरा होने के बाद मैं उसके अंदर डालूँगी लहसुन। लहसुन को भी अच्छे से हमें गोल्डन होने तक करना है, जैसे ये हो गया है। और अब उसके अंदर मैं डालूँगी तेज पत्ता और हरी लाल मिर्च, सॉरी, उसे भी अच्छे से होने देना है। और फिर ये तड़का जो है वो हमें दाल के अंदर डालना है। तो दाल में डालेंगे अभी ये तड़का और तड़के के ऊपर आपको हींग डालना है। मैंने तड़के के अंदर हींग नहीं डाला था, अभी मैं हींग डालूँगी तो दाल के अंदर जो हींग का जो टेस्ट है वो बहुत ही अच्छा आएगा। और यहाँ पे जो मेरी दाल है वो बन के रेडी है और मैं अभी उसको उबाल ला दूँगी। जब तक मेरी दाल उबलती है तब तक मैं चावल की तैयारी कर दूँगी। तो चावल मैंने यहाँ पे लिया हुआ है बासमती राइस, उसको मैंने आधे घंटे तक भिगो के रख दिया था। और अब उसके अंदर मैंने डालूँगी नमक, बस नमक डाल के ही उसे उबाल दूँगी। और मैंने थोड़ा एक्स्ट्रा पानी डाला है क्योंकि मुझे पानी निकालना है। तो अभी हमारे चावल हो चुके हैं और अभी मैं जो ये एक्स्ट्रा पानी है वो मैं स्ट्रेनर की हेल्प से निकाल दूँगी और उसके बाद मैं इसमें तड़का दूँगी। तो मैंने पूरा जो चावल का एक्स्ट्रा पानी था वो निकाल दिया हुआ है और थोड़ा चावल को ठंडा होने देना है, उसके बाद ही तड़का देना है। गरम गरम चावल में आप तड़का डालोगे तो चावल जो है वो टूटने की संभावना रहता है इसके लिए। तो चलो तड़के की तैयारी करते हैं। तो तड़के में मैंने लिया हुआ है यहाँ पे जीरा, घी लिया हुआ है, घी के अंदर तड़का दूंगी और मैं बहुत सारा डालूँगी धनिया पत्ती। बस तो हमारा तड़का हो गया और ये तड़के को मैं मिक्स करूँगी चावल के अंदर। धनिया डालने से जो चावल में ज़ीरा राइस में बहुत ही एक अच्छी सी खुशबू आती है धनिया की और बहुत ही टेस्टी लगता है ये चावल भी, और दाल के साथ तो बहुत ही टेस्टी लगता है। तो मेरा रेडी है यहाँ पे धनिया वाला जीरा राइस। तो आप घर पे ज़रूर से ट्राई करना और मुझे कमेंट में बताना कि ये कैसा लगा आपको। ये मेरी दादी की रेसिपी है, दादी इस तरीके से ही ज़ीरा राइस बना देती है ऊपर से तड़का डालकर। मेरे रेडी है और अब मैं लगाऊंगी आटा। आटे के अंदर मैं डालूंगी गेहूं का आटा मैंने दो कप लिया हुआ है और दो टेबलस्पून मैंने लिया हुआ है यहाँ पे रवा, एक टेबलस्पून मैंने डाला है ऑयल और बस इतनी ही चीज़ें डालनी है और नमक डालना है आपको।
और बस आटा लगा देना है, थोड़ा कड़क आटा लगाना है। तो मैं आटा लगा दूँगी। आटा लगाने के बाद मैं उसकी गोलियाँ बना दूँगी। गोलियाँ बनाने के बाद मैं पूरी बेल दूँगी और फिर पूरी मैं तल दूँगी। और पूरी के साथ साथ मैंने यहाँ पे फ्राइम्स भी तले थे मेरी बेटी के लिए आ, क्योंकि उसको बहुत ही पसंद है तो मैंने थोड़ा सा फ्राइम्स भी तल लिए थे यहाँ पर। और बस तो फिर मैं हम हमारी थाली रेडी है और फिर हम खाना खाने के बैठेंगे और फिर उसके बाद मैं बनाऊँगी thandai. तो thandai की रेसिपी भी आपको आगे मिल जाएगी। तो चलो फिर खाना एंजॉय करते हैं और फिर बनाएँगे thandai. फिर थाली परोसते हैं तो थाली के अंदर मैंने लिया हुआ है पूरन पोली पूरी, फ्रायम्स, ग्रीन आलू धनिया वाला जीरा राइस और दाल। I hope आपको ये थाली पसंद आई होगी। तो चलिए फिर लंच कर लेते हैं। लंच के बाद बनाते हैं thandai. तो चलिए फिर thandai की तैयारी करते हैं। तो thandai के लिए मैंने लिया हुआ है यहाँ पे मगज़तरी के बीज लिए हुए हैं, काजू लिया हुआ है, सौंफ ली हुई है और बीस बादाम ली हुई है और एक टीस्पून भर के मैंने लिया हुआ है पॉपी सीड जिसको खसखस कहते हैं, और काली मिर्च लिया हुआ है। आप चाहो तो इलायची भी ले सकते हो। अब मैं इसको मिक्सी में डाल के पाउडर बना दूँगी और आप देख सकते हैं, देखो मैंने किस तरीके से पाउडर बनाया हुआ है। ये पाउडर तो मेरा रेडी है। अब इस मैं शक्कर को भी पीस लूँगी। तो मैंने यहाँ पे लिया हुआ है हाफ़ कप शक्कर, तो उसे भी मैं पाउडर बना लूँगी ताकि मैं अच्छे से मिक्स कर सकूँ thandai में। तो मेरा पाउडर भी यहाँ पे रेडी है। तो चलिए फिर इसे सब मसालों को मैंने डाल दिया है दूध में और फिर मैं ये ब्लेंडर की हेल्प से उसे ब्लेंड कर दूँगी अच्छे से, ताकि जो हमारा thandai का मसाला है वो अच्छे से मिल जाए। तो रेडी है मेरी ठंडा यहाँ पे। तो अभी मैं ग्लास के अंदर लूँगी और इन्जॉय करूँगी। आप चाहो तो बर्फ़ भी डाल सकते हो, मैंने तो यहाँ पे बर्फ़ डाला है, लेकिन आप फ्रिज में रख के भी ठंडा कर सकते हो इसे। I hope आपको ये थाली की रेसिपी और thandai की रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आई है तो लाइक करना, शेयर करना, अच्छे अच्छे कमेंट्स करना और अब तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना। तो मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।